हरती जनता पार्टी ये दावा करती है कि उसके नेता और कारेकरता पार्टी के प्रति प्रतिबद्ध हैं पार्टी के हर देश को वो सराखों पर लेते हैं और जनता देवतुल है लेकिन ये पहली बार हुआ है बीते कई चुनाओं के देखने के बाद कि किसी नेता ने अपना टिकट कटने के बाद बगावत कर दी हो जी हाँ लोकसवा चुनाओ 2024 आ चुका है और कुछी दिनों में चुनाओं की तारीखे सामने आ जाएंगी लेकिन बीजेपी की जो पहली सूची आई है उसमें अब बगावत सुरू हो चुकी है टिकट कटने के बाद चुरू सांसद राहुल कासवा ने आज रैली कर दी और ये रैली उन्होंने अपनी जनता के बीच में की चुरू जिले के राजगर्ड स्थित अपने आवास में राहुल कसवा ने जनता के सामने या करके लोकसभा चुनाओं दो हजार चौविस अपने परिवार के राजनीतिक इतिहास और राजिंद राठोर का नाम लिए बिना कई निशाने साथे उन्हें ने तो यहां तक कह दिया कि कोई एक व्यक्ति ये तै नहीं कर सकता कि उनका भविस्य क्या होगा उनका इतिहास क्या होगा यहाँ पर कसुआ ने ललकार लगाते हुए कहा कि एक व्यक्ति हमारे कल का फैसला नहीं कर सकता जैचंद के बीच रहने वाले जैचंदों के जैचंदों की बात करते हैं पार्टी ने जवाब दिया तो नाम जरूर बताऊंगा क्या एक व्यक्ति हमारे आने वाले भविस्त का फैसला करेगा कि यहां पर कौन जियेगा और कौन मरेगा अपने अपने वाले कल का फैसला हम खुद करेंगे मैं च्छव दिनों से एक ही सवाल पूछ रहाओं कि मेरा कस फो चोडंगी तो अभी जिंदा है ठुखेगा नहीं मैं हमेशा अबेरी च्छी तर में रहा च्छु दॉलंसे भारने भी प्रोग्राम करें कूंग्यों मैं कक्डे नाग्वर तो बिकांदल भी कूंग्यों क uniqueness हर वहां तो मेरी लौकस वांके नंदर रहा है मेरी ताकत ही मुझे पता था कि सफर लंबा है लोगों के दिलों में जगे बनाने का सफर एक सांसत के रूप में इतना आसान नहीं होता पांट साल प्थ साल हम जान भी नहीं पाते लोगों को इतना लंबा सफर होता है आत्मा बहुत दुभी है इस विचार के साथ में पूस्ता है रह गया मैं पिछले छे दिनों में हर जगह मैंने दिन में तिन तिन घंटिया करी है कि एक कारण तो बता दो कोई कारण तो बता दो जिससे मैं सुधार कर लूँ अपने आपके अंदर दरसल राहुल कासवा ने इस टिकट को अपने दिल से लगा लिया है और अपने उपर इस तरह से इसको दिखाने का वो प्रयास कर रहे हैं जैसे उनकी चवी को धक्का पहुँचाए गया है उन्हें इस टिकट कटने से थेस पहुँची है और ये सब कुछ उन्होंने अपने स्वाविमान के लिए करना शुरू कर दिया है वो ऐसा दिखा रहे हैं कि जैसे वो अपने स्वाविमान की लड़ाई लड़ रहे हैं दरसल वीजेपी से टिकट काटे जाने के बाद वो पहली बार जन्ता के बीच आये यूँ तो ट्वीटर पर बीते कई दिनों से लगातार वो एक्टिव थे और लगातार पाटी पर दबाव बना रहे थे और टिकट न दिये जाने को लेकर सवाल पूछ रहे थे कि मेरा क्या कसूर है आपको बता दें कि आज राहुल ने जन्ता के बीच और अपने आवास पर लोगों के बीच कर आकर के कहा कि उनका परिवार 1977 से राजनीति में है चुनाओ कभी हर जीत के लिए नहीं लड़ा जन्ता के काम करवाने सुख दुख में साथ देने और विकास के लिए चुनाओ लड़े 33 साल पहले भैरो सिंग शेखावत ने मेरे सरपंच पिता को संसद में जाने का मौका दिया था वो लगाता ललकार रहे हैं और पार्टी को आग दिखाने की कोशिश कर रहे हैं या यूँ कहें कि दवाओ की एक रिणनीति अपना रहे हैं हाला कि उन्होंने जनता से साथ मांगा है ऐसे मैं कहा जा रहा है कि राहूल कासुआ चुरू से बगावत करते हुए चुनाओ या तो किसी पार्टी से या फिर नर्दलिये लड़ सकते हैं चुरू से लगातार दो बार से बीजेपी के सांसत का इस बार टिकट कटने की वज़े से तारा नगर के राजिंदर राठोड की कॉंग्रिस के नरिंद बुड़ानिया के सामने हार का बदला माना जा रहा है दरसल विधान सबा चुनाव में राजिंदर राठोड हार गये थी और आरोब इसी प्रकार के थी यानि चुरू की जो सियासत है वो अपने आप में एक पहली साथी ये भी चर्चा है कि राहूल कास्वा कॉंग्रिस में भी जा सकते हैं और वहां से हरी जंडिका इंतिजार कर रह हैं जैसे फिल्म स्टार भोजपूरी के पाउन सिंग इसके लाव बारवंकी से सांसद उपेंदर रावत उन्होंने भी टिकेट वापस कर दिया है लेकिन चुरू में जो टिकेट कटा है वहां से बगावत पहली बार सामने आई है आपको बता दें चुरू से मौजूदा स दो बार विधायक रहें यानि राजनीति में इनका कुराना दबदवा है इसके अलावा कहा ये भी जाता है कि वो उपराश्टपती जगदीब धंकड के दामाद भी है और अब दामाद जिस तरह से अपने हाव भाव दिखा रहे हैं जिस तरह से अपने दाओं फेर रहे है उस से अब तक हालांकि जगदीब धंकड या उनकी आजपास या उनकी परिवार से कोई रियक्शन सामने नहीं आया है चूंकि वो समवैधानिक पत पर हैं तो उनकी मरियादा है लेकिन फिर भी राहुल कांसवा का ये कदम राजस्थान में बीजीपी के लिए मुश्किल खड़ा करने वाला कहाई जा सकता है इस खबर में फिलाल इतना ही अपडेट्स के लिए बने रही हो वन इंडिया हिंदिक साथ तमस्कार